चलिए अब बात करते हैं तीन चीज़ों की। एक हम बात करेंगे अभी सब्जेक्ट की, एक बात करेंगे हेल्पिंग वर्ब की और थर्ड बात करेंगे वर्ब की। तो सबसे पहले बात करते हैं सब्जेक्ट क्या होता है। सब्जेक्ट क्या होता है? देखिए सब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट का होता है जो काम कर रहा हो। जैसे कि एग्जांपल समझिए, जैसे मैं खाना खाता हूँ, ठीक है, मैं आ, खाना खाता हूँ। यहाँ पे आ, मैं क्या कर रहा हूँ? खाना खा रहा हूँ। तो मतलब कि सब्जेक्ट कौन हुआ? मैं हुआ। कर कौन रहा है? मैं कर रहा हूँ, ठीक। काम कौन कर रहा है? मैं कर रहा हूँ। खाना खाना भी एक काम है, ठीक है। तो मैं जो वो यहाँ पे क्या हुआ? सब्जेक्ट है। तो सब्जेक्ट का मतलब आप समझ गए। अब सब्जेक्ट देखिए दो टाइप के सब्जेक्ट होते हैं, एक होता है सिंगुलर, एक होता है सिंगुलर और एक होता है प्लूरल, ठीक है। एक होता है सिंगुलर, एक होता है प्लूरल। और देखिए सिंगुलर क्या होते हैं और प्लूरल क्या होते हैं। सिंगुलर मतलब कि एक, सिंगुलर मतलब कि एक, ठीक है, सिंगुलर मतलब कि एक, ठीक है। मैं यहाँ पे फिर से लिख लेता हूँ, सॉरी सॉरी एक मिनट रुक जाइए। यस, सिंगुलर मतलब कि एक, ठीक है, और प्लूरल मतलब कि एक से ज़्यादा, वो दो दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी, जितने मर्जी हो जाए, ठीक ठीक है। तो प्लूरल मतलब कि एक से ज़्यादा, ठीक है, प्लूरल मतलब कि एक से ज़्यादा। देखिए अब सिंगुलर में कौन कौन आ जाएँगे, सिंगुलर में कौन कौन आ जाएँगे, ही, सी, इट आ जाएगा या किसी का नेम आ जाएगा, ठीक है, ये सभी जो वो सिंगुलर में आ जाएँगे। और प्लूरल में कौन कौन से आ जाएँगे, प्लूरल में जो वो एक से ज़्यादा मतलब कि आई, देखिए आई को भी हम लोग प्लूरल में ही काउंट करते हैं, ठीक है। आई आई हो गया, यू हो गया, वी हो गए, ठीक है, वी मतलब हम, और दे हो गया, ठीक है, दे। तो देखिए यहाँ पे ही जो आपको पता होगा कि ये जो वो इसका मतलब होता है वह या उसे, ठीक है, ये जो वो पुरुष के लिए जो जो मेल है उसके लिए यूज करेंगे। और सी, सी भी, सी का मतलब भी वह या उसे होता है, लेकिन ये जो वो स्त्री के लिए, महिला, महिलाओं के लिए जो वो इसको यूज करेंगे, स्त्रियों के लिए, ठीक है। और इट का मतलब भी यह होता है, ठीक है। और नेम, नेम मतलब किसी का नाम हो गया। प्लूरल में आई का मतलब मैं, मैं होता है, और यू आपको होता है तुम या तुम्हें, ठीक है। यू का मतलब तुम या तुम्हें, वी का मतलब हम या हमें, दे का मतलब वे या उन्हें, ठीक है। इस बात को आप दो दो याद रखिए, ताकि आपको जब वो जैसे एक एग्जांपल हम लास्ट में करेंगे कुछ एग्जांपल, तो आपको जब वो एकदम से पकड़ लेंगे। जैसे तुम्हें जाना चाहिए, तो तुम्हें के लिए आप सोचेंगे कि यू तो तुम होता है, ठीक है, यू तो तुम होता है, लेकिन नहीं, यू जो वो तुम या तुम्हें, ठीक है, यू जो वो तुम या तुम्हें, या वी जो वो हम या हमें, या और दे जो वो वे या उन्हें, ठीक है। तो इसके लिए हम यूज करेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे तुम्हें जाना चाहिए, तुम्हें जाना चाहिए, ठीक है, तो यू शुड गो, तो यू यहाँ पे उसके यू शुड गो. तो ये थे हमारे सब्जेक्ट, ठीक है, दो दो टाइप के सब्जेक्ट हम देखे, सिंगुलर और प्लूरल। नेक्स्ट बात करते हैं हेल्पिंग वर्ब की, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, देखिए हेल्पिंग वर्ब आपने सुना होगा, कैन, शुड, ठीक है, कुड, वुड, ये सारी जो वो हेल्पिंग वर्ब होती है, ठीक है। इनका जो यूज होता है वो कहाँ पे होता है, जैसे कैन, कैन को लेते हैं पहले, ठीक है, एक दो हम, हम लोग यहाँ पे देखेंगे, दो ही देखेंगे इस वीडियो में, कैन या शुड देखेंगे, ठीक है। कैन का मतलब होता है सकता, आ सकता है या सकती है, ठीक है, सकता है या सकती है। और शुड का मतलब होता है चाहिए, शुड का मतलब होता है चाहिए, शुड का मतलब क्या होता है, चाहिए होता है शुड का मतलब। अब देखिए एक एग्जांपल बनाते हैं, आ, एक एग्जांपल से इसको समझते हैं। जैसे आ, मैं जा सकता हूँ, मैं जा सकता हूँ, तो मैं की आपको पता है कि आई होती है, ठीक है, आई। आ, अब जा सकता, सकता आ रहा है ना लास्ट में, सकता है, मैं कर सकता हूँ। जब भी कैसी, जब भी कभी ऐसी बात आए, कैपेसिटी या कैपेबिलिटी की बात आए, ठीक है, तो वहाँ पे जो वो can use होता है। जैसे मैं तैर सकता हूँ, ठीक है, तो तैरने के लिए, तैर मतलब कि उसकी कैपेसिटी की, की बात करें, मैं पढ़ सकता हूँ, ठीक है, तब अगर उसके अंदर होगी कैपेबिलिटी पढ़ने की तभी तो पढ़ पाएगा। जब ऐसी कैपेबिलिटी की बात आए तो वहाँ पे हमेशा ही कैन का यूज़ करना है। ये जो वो एक मॉडल्स होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे जो वो कैन का यूज़ करना है। जैसे मैं जा सकता हूँ तो I can go, I can go. जैसे तुम्हें जाना चाहिए, जैसे तुम्हें जाना चाहिए, जाना चाहिए। तो अभी मैंने बताया कि शुड की जो हिंदी होती है वो क्या होती है, चाहिए। तो चाहिए जहाँ भी आए वहाँ पे आप शुड यूज़ करिए, ठीक है। मतलब कि ऐसी बात हो रही है यहाँ पे जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, वो आपको करनी ही पड़ेगी। जैसे आपको जो वो पढ़ने के, आपको जो वो फर्स्ट आने के लिए पढ़ना चाहिए, ठीक है, तो you should, should का यूज़ करेंगे वहाँ पे, ठीक है। तो ऐसी बात जहाँ पे जो वो आपको वो करना ही पड़ेंगी, वो जो वो मतलब कि बहुत ही ज़रूरी हो वहाँ पे, तो वहाँ पे आप शुड का यूज़ करें। तुम्हें जाना चाहिए, तो तुम्हें जाना चाहिए यू, तो यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, should, you should go, you should go. अब बात करते हैं नेक्स्ट वर्ब की बात करते हैं। वर्ब का मतलब होता है काम, मतलब कि जो भी काम हो रहा है, जो भी क्रिया हो रही है, उसको जो वो हम लोग वर्ब बोलते हैं। जैसे मैं आ, खेल रहा हूँ, ठीक है, मैं आ, खेल रहा हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे काम क्या हो रहा है, खेलना हो रहा है, ठीक है। मैं खाना खा रहा हूँ, खाना, ठीक है, तो वहाँ पे ये जो वो क्या है, ये जो वो वर्ब है हमारी। जैसे आना हो गया, आना मतलब कि कम, आ, जाना हो गया गो, आ, सोना, खेलना, खरीदना, पढ़ना, खेलना, कुछ भी, ठीक है, वो सभी क्या है, क्रिया है, वो सभी क्या है, क्रिया है। अब देखिए आपको बताया कि सबसे पहले रूल्स क्या बोलते हैं। रूल्स बोलता है कि सबसे पहले सब्जेक्ट का यूज़ करिए, फिर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करिए, ठीक है, फिर जो वर्ब और उसके बाद जो वो ऑब्जेक्ट का आप यूज़ करिए। तो ऐसे ऐसे आपने इसको यूज़ करना है।